अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. How are you all? I hope you all are doing good. Welcome back to my channel. तो जी आज की जो वीडियो है वो है गुड़ वाले चावलों की और बड़ी ज़बरदस्त रेसिपी है और बहुत अच्छे बने थे और आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और चलें जी, मैं आपका टाइम नहीं वेस्ट करती, <laughs> वीडियो देखें और फिर उसके बाद मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दे दीजिएगा। तो चलें जी आप वीडियो देखें।
रहमान रहीम। तो ये जी दूध है, ये ऑयल, घी या ऑयल दोनों यूज़ कर सकते हैं। गिरी है, किशमिश है, बादाम है और बादियान के फूल, इलायची और हाफ़ कप मैंने, हाफ़ के जी मैंने राइस लिए और हाफ़ के जी ही मैं अब इसमें गुड़ डालूँगी। तो ये बादाम मैंने भिगो कर इसके छिलके उतार लिए थे। गिरी को भी मैंने भिगो के रखा था और फिर मैंने कट किया था। उसके बाद जी अब ये पानी बॉयल हो गया और इसमें मैं क्वांटिटी अब साथ साथ बता रही हूँ। दो बादियान के फूल और दो इलायची मैंने डाली फ्री हैंड वाटर में। ये मैंने अब हाफ़ के जी मैंने इसमें राइस डाल दिए हैं और ये सेला चावल नहीं है, ये बासमती चावल है। और बासमती चावल क्योंकि मुझे गुड़ वाले चावलों में बासमती ज़्यादा पसंद है। और ये जी इसको हमने 98 परसेंट बॉयल किया और इसको ज़्यादा बॉयल नहीं करना क्योंकि ये चाशनी में भी बनेंगे। और बॉयल करके अब मैंने इसको छान लिया था और इसके बाद मैंने इसे टैब ओपन करके तो मैंने इसको पानी सारा गिरा दिया था इसके ऊपर ताकि ये जो चावल हैं वो आपस में जुड़े नहीं हैं और अलग अलग रहें। और अब नेक्स्ट स्टेप हमारा है कि जी मैंने गुड़ डाला हाफ़ के जी और इसको मैंने कूट लिया था अच्छी तरह से और फिर मैंने वन कप जो हमारे घर में आम नॉर्मली कप्स होते हैं वो मैंने इसमें दूध का डाल दिया। उसके बाद मैं इसको आ, मिक्स कर रही हूँ और इस तरह से ये मिक्स करते ही मीडियम फ्लेम पे इसको बनाना है और इस तरह से इसको मिक्स करते ही ये और ये देखें अब इस तरह से चाशनी बन गई। और ये अब तकरीबन इसको एक उबाल आने के बाद हम इसको, मैं इसको छान लूँगी और इसको भी साइड पे रख दूँगी। और ताकि इसको मैं छान इसलिए रही हूँ कि गुड़ का जितना भी गंद होता है वो अलग हो जाए और जो है चाशनी वगैरह सही बने, क्लियर हो जाए वो। और फिर इसके बाद अब ये देखें मैंने इसको अलग कर लिया और ये भी मैं साइड पे रख दूँगी। और फिर हमारा नेक्स्ट स्टेप है, ये देखें मैं पहले आपको ये दिखा दूँ। ये देखें मैंने इसको स्टेनर से स्टेन किया तो ये गंद देखें। अब जी हमारा नेक्स्ट स्टेप ये है कि जी मैंने हाफ़ कप घी का लिया। आप चाहें तो आप ऑयल भी ले सकते हैं, देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं, उसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैं डाल रही हूँ हस्ब ज़रूरत जितनी आपको क्वांटिटी में पसंद है, ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं अच्छी लगती तो आप मत डालें। और अब मैंने गिरी डाल कोकोनट डालने के बाद मैंने बादाम डाले, वो भी हस्ब ज़रूरत डाले। और ये अब मैं किशमिश डाल रही हूँ, वो भी मैं आ, वो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग डाल रही हूँ कि मुझे कितनी चाहिए। और इसमें कम या ज़्यादा ये आप आपको ज़्यादा पता है कि आप कितना डाल सकते हैं, आपके बच्चे कितना पसंद करते हैं। अब मैंने वो जो चाशनी साइड पे रखी थी मैंने वो डाल दी और अब मैं इसको इतना मिक्स करूँगी कि ऑयल और चाशनी मिक्स हो जाए और जस्ट वन बॉयल आने के बाद मैं इसको ये देखें, ये अब अब इसको मैंने इस पॉइंट पे ज़्यादा नहीं बनाना, अब मैं जो बॉयल किए हुए राइस थे वो डाल दूँगी। ये देखें जी, ये मैं अब आहिस्ता आहिस्ता डाल रही हूँ बॉयल किए हुए राइस और ये इस तरह से सारे आहिस्ता आहिस्ता डाल दिए जाएंगे। और इसके बाद मैं इसको अच्छी तरह से अब मिक्स कर रही हूँ, करूँगी। <laughs> और ये इसको मिक्स करने के बाद ये देखिए जी, मैं आपको ये भी साथ साथ दिखा रही हूँ कि ये किस तरह से, इस तरह से इसको मिक्स करना है अच्छी तरह से, और ताकि चाशनी और जो चावल हैं वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं और मीठा वो क्या कहते हैं चावल के ज़र्रे ज़र्रे में हो। और इसको मैं अब इतना मैंने इसको करना है कि चाशनी आपको जैसे पानी, जैसे आप नॉर्मली, इसमें कोई मुश्किल बात नहीं है, जैसे आप नॉर्मली पानी बॉयल करते हैं, मतलब चावल बॉयल करते हैं या चावलों में जब दम जिस तरह लगाते हैं उसी तरह आपने देखना है कि जब इसमें बबल्स आना शुरू हो जाएं तो ये दम पे रख दिया जाएगा। अब ये दम पे रख दिया गया है और ये आ, इसके आफ्टर तकरीबन मैंने ट्वेंटी मिनट्स के लिए दम पे रखा था और इसको फिर उसके बाद मैंने दम खोल के देखा था, बिल्कुल लो फ्लेम पे इन इसको बनाया था। और आप इसको अफ्तार पार्टी में भी बना सकते हैं और आगे रमज़ान आ रहे हैं, रमज़ान में तो सबको सब बनाते हैं और हर तकरीबन हर चीज़ बनती है, हर डिश बनाई जाती है अफ्तारी में। तो इस तरह से आप इस डिश को भी ट्राई करें। और अब ये जी देखें मैंने दम निकाल लिया और अब इस तरह से ये देखें चावल में मीठा भी परफेक्ट था और अब मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाऊंगी। ये देखें जी, इस तरह से मैं इसे डिश आउट करके आपको दिखाऊंगी। और आपने जो बचा के रखे हुए थे बादाम, किशमिश और कोकोनट, वो आप इसके ऊपर डाल सकते हैं। और मेरे बेटे को बहुत पसंद आए थे राइस। और इस तरह से आप खाएं और एंजॉय करें।
देखिए आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ ज़रूर फीडबैक दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा जी। अल्लाह हाफिज़। ट्राई ज़रूर कीजिएगा गुड़ वाले चावल।